इस करोना जैसी आपदा से पूरा भारत लॉकडाउन है और हिमाचल प्रदेश में कर्फ्यू है गरीब और धिहारीदारों को दो वक्त की रोटी के लाले पढ़ने शुरू हो रहे हैं लेकिन कई पंजाब और हिमाचल क्षेतर से संबंद रखने वाले समाज सेवी और युवा शक्ती अपने अपने माध्यम से ज़रूरतमंद लोगों की हर संभव साहयता करने में जुट गए हैं ताकि इस लोगडाउन के स्थिती में कोई भी गरीब दो वक्त की रोटी से वन्चित रहकर भूखा न सोए इसी के चलते आज समाज सेवी दौलत सिंग पठानिया जो की इंदौरा के ही मकडोली पंचायत से संबंद रखते हैं और इंदौरा के मंड सनोर में एक फार्म हाउस के मालिक हैं पंजाब के दीनानगर में रहते हैं उन्होंने आज अपने सहियोगी सुरिंदर सिंग निवासी जडिंग को साथ लेकर पुलिस चौकी ठाकुरद्वारा के प्रभारी सब इंस्पेक्टर रूप सिंग और सहाय कुपन रिक्षक सर्ताथ सिंग की मौजूदी में मंड क्षेत्र की ग्राम पंचायत बसंत पुर क गाउं रतनगड और बेला इन दौरा में 25 जरूरतमंद प्रवासी परिवार जो की जूंगी जूंपडी में रहते हैं को अपनी और से अनाच चावल, तेल, नमक आटा, चने की दाल, चने, हल्दी, मसाले, नमक, प्याज, आलू, वसाबुन आदी जरूरी चीजें वित्रि अपनी और से देने को तैयार रहूंगा, ब्यूरो रिपोर्ट इंदौरा